Rohit Sharma का एक गलती ने टीम इंडिया को हार के कगार पे लाके खड़ा कर दिया। अब फॉलोन बचाने के लिए टीम इंडिया खेल रही है। दोस्तों आपको बता दें कि फॉलोन बचाने के लिए इंडिया को 270 रन बनाने होंगे। दोस्तों दूसरे दिन का खेल शुरू हुआ। ट्रेविस हेड और स्टीव स्मिथ क्रीज पर आई। स्मिथ अपने शतक के करीब थे क्योंकि 95 रन बनाकर खेल रहे थे। खास कीर्तिमान अपने नाम करना चाहेंगे। दोस्तों आपको बता दें कि ट्रेविस हेड के बाद स्टीव स्मिथ ने भी अपना शतक पूरा कर लिया। दूसरे दिन का खेल शुरू होने के बाद स्टीव स्मिथ ने 2 चौके लगातार लगा करके शतक लगाया। इस मैदान पर यह उनका तीसरा शतक है। स्मिथ की शानदार पारी के चलते ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 350 रन के करीब पहुंच गया है और मैच में कंगारू टीम स्थिति बेहद मजबूत बनी हुई थी। दोस्तों आपको बता दें ट्रेविस हेड का स्कोर 150 के पार जा चुका था। वहीं स्टीव स्मिथ भी शतक पूरा कर चुके थे। इन दोनों के भी शानदार साझेदारी के चलते ऑस्ट्रेलिया के स्कोर 3 विकेट पर 350 रन के करीब पहुंच गया था। अब कंगारू टीम इस मैच में बेहद मजबूत स्थिति में नजर आ रहा था। ट्रेविस हेड ने शतक लगाकर आउट हो चुके हैं। मोहम्मद सिराज ने उन्हें विकेट कीपर श्रीकर भरत के हाथों कैच कराया। ट्रेविस हेड ने 174 गेंदों में 163 रनों का विशाल स्कोर बनाया। उनकी पारी में 25 चौके और 1 छक्का शामिल था। स्टीव स्मिथ के साथ कैमरॉन ग्रीन क्रीज पर थे मौजूद और 92 ओवर के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 4 विकेट पर 367 रनों के पार जा चुका था। मोहम्मद शमी ने भारत को पांचवी सफलता दिलाई। उन्होंने कैमरॉन ग्रीन को दूसरी स्लिप पर शुभमन गिल के हाथों कैच कराया। ग्रीन ने 7 गेंद पर 1 चौके की मदद से 6 रन बनाए। दूसरे दिन पहले ही सत्र में 2 विकेट लेकर भारतीय टीम ने मैच में थोड़ी वापसी की। 95 ओवर के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 5 विकेट पर 376 रन हो चुके थे। अव्वल में दूसरे दिन 1 घंटे का खेल हो चुका था। भारतीय गेंदबाज ने 2 विकेट लेकर ऑस्ट्रेलिया पर दबाव बनाया था। हालांकि ऑस्ट्रेलिया टीम ने 97 ओवर यानी 97 ओवर में 5 विकेट खोकर 382 रन बना लिए थे। स्टीव स्मिथ शतक लगाकर खेल रहे थे। वहीं दूसरी छोर पर एलेक्स कैरी उनका साथ निभा रहे थे। स्टीव स्मिथ 268 गेंदों पर 121 यानी 121 रनों की शानदार पारी खेलने के बाद आउट हो चुके। उन्होंने अपनी पारी में 19 चौके लगाए। शार्दुल ठाकुर ने उन्हें बोल्ड किया। अब एलेक्स कैरी के साथ मिचेल स्टार्क क्रीज पर थे। अब टीम इंडिया की कोशिश ऑस्ट्रेलिया को 4 रन के अंदर समेटने की थी, लेकिन 99 ओवर के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 6 विकेट पर 387 रन के पार जा चुका था। 6 विकेट के नुकसान पर ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 400 रन के पार जा चुका था। एलेक्स कैरी और मिचेल स्टार्क क्रीज पर थे। भारतीय टीम दूसरे दिन लंच से पहले ऑस्ट्रेलिया टीम को समेटना चाहती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 402 रन के स्कोर पर ऑस्ट्रेलिया टीम का 7वां विकेट गिरा। मिचेल स्टार्क 20 गेंद में 5 रन बनाकर आउट हो चुके। अक्षर पटेल ने स्टिक थ्रो पर उन्हें पवेलियन भेजा। अब कप्तान पैट कमिंस और एलेक्स कैरी क्रीज पर थे। 104 ओवर के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 7 विकेट पर 402 रन था। अव्वल में दूसरे दिन पहले सत्र का खेल हो चुका था। ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में 7 विकेट खोकर 422 रन बनाए थे। ट्रेविस हेड ने 163, स्टीव स्मिथ 121 आउट हो चुके थे। एलेक्स कैरी 22 और पैट कमिंस 2 रन बनाकर खेल रहे थे। भारत के लिए मोहम्मद शमी, सिराज और शार्दुल ने 2-2 विकेट लिए थे। अब टीम इंडिया की कोशिश दूसरे सत्र में ऑस्ट्रेलिया की पारी को खत्म करने की थी। वहीं ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज अपनी टीम को स्कोर 450 रन के करीब ले जाना चाहती थी। आपको बता दें दोस्तों, अव्वल के मैदान पर दूसरे दिन दूसरे सत्र का खेल शुरू हुआ। ऑस्ट्रेलिया कप्तान पैट कमिंस और एलेक्स कैरी क्रीज पर आए। दोनों ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 450 रन के पार ले जाने की कोशिश कर रहे थे। 110 ओवर के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 422 रन हो चुका था, 7 विकेट के नुकसान पे। 453 रन के स्कोर पर ऑस्ट्रेलिया का 8वां विकेट गिरा। एलेक्स केरी 69 गेंदों में 48 रन बनाए और रविंद्र जडेजा उन्हें विकेटों के सामने फंसाया। कैरी ने अपनी पारी में 7 चौके और 1 छक्का लगाया। पैट कमिंस के साथ स्टीव स्मिथ क्रीज पर थे। और आपको बता दें दोस्तों, मोहम्मद सिराज ने नाथन लियोन को क्लीन बॉल कर भारत को 9वीं सफलता दिलाई। लियोन ने 25 गेंदों में 1 चौके की मदद से 9 रन बनाए। अब पैट कमिंस के साथ स्कॉट बोलैंड क्रीज पर थे।
अव्वल में
ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में 469 रन बनाए। ट्रेविस हेड ने सबसे ज्यादा 163 रनों की पारी खेली। वहीं स्टीव स्मिथ ने 121 रन बनाए। इन दोनों तीसरे विकेट के लिए 285 रनों की साझेदारी की। एलेक्स केरी ने 48 और डेविड वार्नर ने 43 रन बनाए। भारत के लिए सबसे ज्यादा 4 विकेट मोहम्मद सिराज ने लिए। शार्दुल ठाकुर और मोहम्मद शमी ने 2-2 विकेट लिए। रविंद्र जडेजा ने 1 विकेट लिया। मिचेल स्टार्क रन आउट हुए। बड़े स्कोर की बराबरी करने के लिए भारत को तीसरे दिन अंत तक बल्लेबाजी करनी थी। भारत का पारी शुरू हुआ और भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज के तौर पर आए शुभमन गिल और कप्तान रोहित शर्मा। दोस्तों आपको बता दें कि कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने पारी को संभल कर शुरुआत किया और नॉर्मल तरीके से, साधारण तरीके से खेल रहे थे और लग रहा था बल्लेबाजी में ऐसा लग रहा है कि ये भी दूसरे पिच पे खेले, जहां पे स्टीव स्मिथ और ट्रेविस हेड ने शानदार बल्लेबाजी किया, वहीं पे ये लोग लाचार नजर आ रहे थे और संभल करके बल्लेबाजी कर रहे थे। भारतीय टीम ने अपनी पहली पारी में 5 ओवर में बिना कोई विकेट गंवाए 23 रन बना लिए थे। टीम इंडिया ने 3 ओवर में ही 22 रन जोड़ लिए थे। फिलहाल रोहित शर्मा 25 गेंदों पर 15 और शुभमन गिल 6 रन बनाकर क्रीज पर थे। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया पारी 469 पर समाप्त हो गई थी। मोहम्मद सिराज ने 4 विकेट झटके थे और ये भी एक इतिहास रच दिया था। 30 के स्कोर पर टीम इंडिया को पहला झटका लगा। कप्तान रोहित शर्मा ने 26 गेंदों पर 15 रन बनाकर आउट हुए। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया कप्तान पैट कमिंस ने LBW out कर दिया। फिलहाल चेतेश्वर पुजारा और शुभमन गिल क्रीज पर थे और संभल कर बल्लेबाजी करते। भारतीय टीम को लगातार 2 ओवर में 2 बड़े झटके लगे। छठे ओवर की आखिरी गेंद पर पैट कमिंस ने रोहित शर्मा LBW out किया था, वह 15 रन बना सके थे। इसके बाद सातवें ओवर की चौथी गेंद पर स्कॉट बोलैंड ने शुभमन गिल को रहस्यमय तरीके से क्लीन बोल्ड कर दिया। 15 गेंदों में 13 रन बना सके। 7 ओवर के बाद भारत का स्कोर 2 विकेट पर 30 रन था। फिलहाल विराट कोहली और चेतेश्वर पुजारा क्रीज पर थे और संभल कर बल्लेबाजी कर रहे थे। चायकाल तक भारत ने 2 विकेट गंवाकर 37 रन बना लिए थे। फिलहाल चेतेश्वर पुजारा 3 और विराट कोहली 4 रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे थे। भारत को दूसरे सत्र में 10 ओवर में बल्लेबाजी करने का मौका मिला, उसी में 2 बड़े विकेट गंवा दिए। भारत अब भी ऑस्ट्रेलिया से 432 रन पीछे। ऐसे में आज तीसरे सत्र में विराट और पुजारा को बड़ी साझेदारी करनी होगी और अपना प्रतिभाशाली बल्लेबाजी मनवाना होगा। भारत को 50 के स्कोर पर तीसरा झटका लगा। रोहित शर्मा और शुभमन गिल के बाद चेतेश्वर पुजारा भी पवेलियन लौट चुके, वह 25 गेंदों पर 14 रन बना सके। भारतीय टीम मुश्किल में नजर आ रही थी। फिलहाल विराट कोहली और अजिंक्य रहाणे क्रीज पर थे और अजिंक्य रहाणे टीम इंडिया की तरफ से सबसे बड़ा बल्लेबाज है विदेशी धरती पर। टीम इंडिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में मुश्किल में नजर आ रही है। 71 के स्कोर पर भारत को चौथा झटका लगा। रोहित शर्मा, शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा के बाद अब विराट कोहली भी पवेलियन लौट चुके हैं। कोहली को स्टार्क ने स्लिप में स्टीव स्मिथ के हाथों कैच कराया, अब वो 14 रन बना सके। आपको बता दें दोस्तों कि भारत ने 4 विकेट पर 100 रन पूरे कर लिया है। फिलहाल अजिंक्य Rahane 17, रविंद्र जडेजा 20 रन बनाकर क्रीज पर है। दोनों के बीच अब तक 29 रनों की साझेदारी हो चुकी थी। टीम इंडिया को फॉलो से बचाने के लिए भारत को 269 रन बनाने, यानी कि टीम को 169 रन और बनाने Rahane जडेजा ने काफी उम्मीदें जताई रखी है। दोस्तों आपको बता दें कि अगर Rahane जडेजा आउट हो जाता है तो फिर इस मैच में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि पहले ही रोहित शर्मा के नादानी की वजह से इस मैच को टीम इंडिया गवा चुका है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि इस मैच में टीम इंडिया वापसी कर पाएगा या नहीं, ये इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। 71 रन पर 4 विकेट गंवाने के बाद अजिंक्य Rahane और रविंद्र जडेजा पारी संभाली। दोनों के बीच अब तक पांचवें विकेट के लिए 60 प्लस रन की साझेदारी हो चुकी है। जडेजा 48 और Rahane 26 रन बनाकर क्रीज पर बने हुए थे। वहीं पर बात करें दोस्तों, भारत को 142 के स्कोर पर पांचवां झटका लगा, जिस पिच पर भारतीय कप्तान रोहित शर्मा के मुताबिक ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन विकेट नहीं ले सकते थे, उसी पिच पर ऑस्ट्रेलिया के ऑफ स्पिनर नाथन लियोन ने रविंद्र जडेजा को बाहर होती स्पिन पर स्लिप कैच आउट कराया। जडेजा ने 51 गेंदों पर 48 रन बनाकर आउट हुए। जडेजा और Rahane के बीच पांचवें विकेट के लिए 71 रनों की साझेदारी हुई। रोहित 15, शुभमन गिल 13, चेतेश्वर पुजारा 14 रन, विराट 14 रन बनाकर पहले ही पवेलियन लौट चुके थे। भारत को फॉलो ऑन बचाने के लिए 269 रन बनाने थे। आपको बता दें दोस्तों कि रविचंद्रन अश्विन को नहीं खिला करके रोहित शर्मा ने गलती किया या नहीं, इस वीडियो में आप कमेंट करके जरूर अपना कीमती राय दें। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेला जा रहा है। लंदन के ओवल में खेले जा रहे दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने अपनी पहली पारी में 5 विकेट गंवाकर 151 रन बना लिए। भारत को फॉलो ऑन बचाने के लिए 269 रन यानी अब 118 रन बनाने। फिलहाल अजिंक्य Rahane 29 और श्रीकर भरत 5 रन बनाकर नाबाद है। ऑस्ट्रेलिया ने अपनी पहली पारी में 469 रन बनाए थे, यानी भारतीय टीम को अभी उसके स्कोर से 318 रन पीछे है। भारत का टॉप ऑर्डर पूरी तरह फेल रहा। कप्तान रोहित शर्मा 15, शुभमन गिल 13, चेतेश्वर पुजारा 14 रन, विराट कोहली 14 रन बनाकर आउट हुए। 71 रन तक भारत ने 4 विकेट गंवा दिए थे। इसके बाद रविंद्र जडेजा और Rahane ने पांचवें विकेट के लिए 71 रनों की साझेदारी निभाई। Jadeja off spinner Nathan Lyon के स्लिप कैच आउट हो गया, 48 रन बनाए। इस तरह से भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने दिग्गज स्पिनर रविचंद्रन अश्विन को इसलिए नहीं खिलाया क्योंकि अव्वल में गेंद स्पिन नहीं होगी। दूसरी तरफ लियोन ने विकेट निकालकर करारा तमाचा जड़ा है। अभी 3 दिन और बचे हैं, ऐसे में ट्रॉफी तक का रास्ता बेहद कठिन दिख रहा है। इससे पहले गुरुवार को ऑस्ट्रेलिया ने 3 विकेट पर 327 रन के आगे खेलना शुरू किया था और टोटल 142 रन जोड़कर ऑल आउट हो गए थे। दोस्तों आपको क्या लगता है कि रविचंद्रन अश्विन को नहीं खिला करके टीम इंडिया गलती किया या नहीं, इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। और वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लव you all, bye.